Hello students, EAD online classes में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज का ये सेशन एक इंपॉर्टेंट सेशन और एक बहुत ज़रूरी टॉपिक पर बात, जिसमें काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज, कॉल या अपने नॉर्मल जीवन में भी देखें स्टूडेंट हम लोग, तो चाहे आपका कोई भी स्टूडेंट हो या नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हो, तो जिस टाइप का जैसा माहौल इस टाइम पर बाहर हम लोग देख रहे हैं लास्ट ईयर से, बीच में कुछ महीने रिलैक्सेशन के बाद, बीच में कुछ महीने काफ़ी चीज़ें सुधरने के बाद फिर से उन्हीं तरीके की या उसी तरीके की चीज़ों को हम लोग नोटिस कर रहे हैं, उसी तरीके की चीज़ों को देख भी रहे हैं जो आप लोगों का लास्ट ईयर था, और उससे भी कुछ ज़्यादा भयानक रूप से उन चीज़ों को हम लोग देख रहे हैं। तो कुछ हमेशा याद रखिएगा स्टूडेंट आप लोग की जीवन है, चाहे वो इंसान का है या किसी भी एनिमल का है, कठिनाइयों से भरा हुआ तो हमेशा रहता ही है स्टूडेंट आपका जीवन में। हर एक चीज़ रास्ते में जब भी हम बचपन में भी रहते हैं तो चलना जब सीखते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो स्टार्ट में ठोकरें भी लगती है, गिरता भी है ही इंसान। वही चीज़ें स्टूडेंट जीवन में होती रहती है कि जहां आपके खुशियां होती हैं, जहां आपके उतार चढ़ाव की अगर हम बात करते हैं तो वो जीवन में या लाइफ में आते रहते हैं। तो ऐसे अगर हम लोग प्रेजेंट सिनेरियो की बात करते हैं, जैसे आपका कोरोना का या कोविड नाइन्टीन का जो प्रेजेंट इफेक्ट भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी स्टूडेंट परेशान भी हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स के अगर हम मेनली अपने स्टूडेंट्स की इस टाइम पर बात करते हैं तो वैसे तो हर एक जनजीवन उससे कुछ ना कहीं ना कहीं आपका डिस्टर्ब हो रहा है, कोई ना कोई चीज़, हर एक चीज़ उससे इफेक्ट हो रही है, चाहे वो कहीं पर भी है, कोई भी है, कैसा भी इंसान है, चाहे कुछ भी चीज़ें, हर एक चीज़ कोई डिस्टर्बेंस तो आ रहा है। पर मेनली अगर हम लोग बात करते हैं स्टूडेंट आपके स्टूडेंट्स की, हम लोगों के विद्यार्थियों की, तो हम लोग जानते हैं स्टूडेंट कि लास्ट ईयर भी आपको ये नहीं सोचना है कि कोरोना है, कोविड है, तो डरना या घबराना नहीं है स्टूडेंट। आप लोगों को हमेशा याद रखिएगा कि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका जब हमारे पास सॉल्यूशन सही नहीं आ रहा होता है, ठीक है, जब जिनका हमारे पास कुछ उचित आपका सुझाव या उचित हमारे पास उसका सॉल्यूशन नहीं है, तो उसका सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि या तो हम उस प्रॉब्लम से खुद ही बच जाएं या उससे खुद ही इस प्रकार के प्रिकॉशंस को, उस प्रकार की सावधानियों को लेकर चलें कि वो चीज़ हमारे नज़दीक भी ना आ पाए। ठीक है, जैसे हम लोग कोविड की ही बात करते हैं तो आप लोगों को घबराने या डरने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट। आपको अपनी समझदारी से, अपनी सूझबूझ से आप इस बड़ी से बड़ी, हम लोग जानते हैं कि कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो, भगवान पे तक प्रॉब्लम आई थी तो वो उनकी समझदारी से, हम तो फिर भी इंसान हैं, तो समझदारी से अपनी सूझबूझ से हर एक चीज को अच्छे से किया भी जा सकता है, अच्छे से बचा भी जा सकता है। कि अगर हम कोविड की ही बात करते हैं, कोविड नाइन्टीन की ही बात करते हैं, तो नहीं निकलना हमें घर से बाहर बहुत ज़्यादा। जब बहुत ज़रूरी हो जी चीज़ें हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है, उन्हीं चीज़ों के लिए हम लोग बाहर निकलें, उन्हीं चीज़ों को हम देखें भी, उन्हीं चीज़ों के लिए हम बाहर जाएं, उन्हीं चीज़ों पर हम लोग काम भी करें जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, ऐसे ही आप लोगों का जैसे हर कोई, चाहे आप एडवर्टाइजमेंट पे देखें, कहीं पर भी देखें आप लोग, या स्लोगन को देखें, हर जगह आपको लिखा हुआ मिल रहा है कि कहीं पर भी जा रहे हैं आप लोग तो मास्क का पूरा प्रयोग करें जितना ज्यादा हो सकता है। अनजान आदमी ही नहीं, इसमें तो आपको सबसे बड़ी बात है कि ये भी ध्यान रखना है कि सामने कोई भी इंसान आपके खड़ा है तो आपको यही लेकर चलना है कि यहाँ से भी हमें प्रॉब्लम हो सकती है, यहाँ भी कोरोना पॉजिटिव या आपका कोविड नाइन्टीन का इफेक्ट देखने को मिल सकता है। तो हर एक सामने जो भी आपको दिख रहा है, हर एक को आपको सिम्टम्स लेते हुए, हर एक को आपको इस तरीके से लेते हुए कि यहां से भी मुझे बचना है और वहां से भी मुझे बचना है, तो मास्क का प्रयोग कीजिए, मास्क का यूज कीजिए, सैनिटाइजर अपना पूरा यूज कीजिए, हैंड वॉश आप टाइम टू टाइम करते रहिए। और सबसे अच्छी बात है कि कम से कम लोगों से मिलिए, कम से कम, चाहे वो आपके घर के लोग हैं, बाहर के लोग हैं, जितना हो सके हर एक से थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करके चलिए। यही सावधानियां आपको अच्छे से बचा भी सकती हैं और यही चीज आपको इस टाइम पर प्रिकॉशन के रूप में रखनी भी है। और इसके साथ ही स्टूडेंट, जैसे आप लोग स्टूडेंट हैं तो आपको परेशान नहीं होना। लास्ट ईयर भी कोरोना का इफेक्ट आया था, तो ऐसा नहीं है जैसा आप लोग सोचते हैं कि एग्जाम होगा नहीं होगा। यूपीएमआरसी ने करंटली आपका जो एग्जाम कराया वो पूरे कोरोना के इफेक्ट के चलते हुए पूरे उन्होंने सावधानियों के साथ, आपने स्टूडेंट से पूछा भी होगा कि सेंटर पर थ्री टाइम्स चेकिंग आपकी चल रही थी, सैनिटाइज किया जा रहा था, ठीक है, हर एक प्रकार के व्यवस्थित चीजें कराई जा रही थी। और लास्ट टाइम भी इसी तरीके से जब हुआ था तो ऐसा कोई एग्जाम नहीं था स्टूडेंट आप लोगों का, ये एक दो कुछ एग्जाम जो डिले होंगे, ठीक है, बाकी आपके सारे एग्जाम वो थोड़ा सा टाइम के बाद हुए, पर एग्जाम हुए आपके, पेपर हुए आपके। अभी भी करंट अगर हम बात करते हैं तो चाहे वो हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का स्टूडेंट हो, इलेक्ट्रिकल का हो, मैकेनिकल हो, सिविल हो, या कोई नॉन टेक की तैयारी कर रहे हो स्टूडेंट आप लोग, फॉर्म आपने फिलअप किए हैं। करंटली भी अगर हम अपने टेक्निकल एग्जाम की भी बात करते हैं, अपने पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल ब्रांच की भी बात करते हैं, तो चाहे वो यूपीआरवीएनएल का पेपर हो आपका, या डीएसएसबी का पेपर हो आप लोगों का, या डीएफसीसीआईएल ने अभी currently large number of vacancies आप लोगों के लिए ओपन की है, या इसी तरीके से अगर हम लोग बात करते हैं राजस्थान का एग्जाम आपका, या यूपीपीसीएल जेई का इलेक्ट्रिकल का एग्जाम आपका, तो ऐसे ही आप लोगों के मल्टीपल ऐसे एग्जाम है जो बाई सीक्वेंस आपके लगे हुए हैं और टाइम टू टाइम वो एग्जाम आपके जैसे लास्ट ईयर भी हुए थे, हर एक सावधानी के साथ, चाहे वो गवर्नमेंट ने किसी भी तरीके से किया हो, हर एक चीज आपकी हुई थी। तो इस समय को स्टूडेंट आप लोगों को इस तरीके से नहीं कि दिमाग में दिन भर न्यूज चैनल खोल के अपने माइंड को डाइवर्ट करके नहीं, उन चीजों को उस माइंड को गलत जगह से लगा के, इस समय पर सबसे अच्छी जो बात है अपनी सावधानी, अपनी प्रिकॉशन रखिए और जितना कम हो सके न्यूज चैनल पर आप लोग जाने की कोशिश कीजिए, अपनी सावधानी रखिए, अपने आप को सूझबूझ पर रखिए, जो इंपॉर्टेंट है, जो चीजें हैं उनको बस देखिए, बाकी आपको न्यूज चैनल में जाकर अपने आप को खुद को परेशान करने की जरूरत नहीं है। आप नॉर्मल अपने रूम पर बैठकर, अपने घर पर बैठकर अपनी तैयारी कीजिए अच्छे से। एग्जाम आपको भी पता है कि वो होने हैं, लास्ट ईयर भी हुए थे, कई स्टूडेंट ऐसे भी जो लास्ट ईयर के एग्जाम को देखकर ज्वाइनिंग भी अपनी ले चुके हैं, अपने जीवन को, अपने जॉब को स्टार्ट भी कर चुके हैं। तो इसलिए स्टूडेंट इस समय को टेंशन लेकर परेशान होकर आपको घर में वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है। ये समय आप लोगों का हमने लास्ट ईयर भी जब कोरोना का जब इफेक्ट आया था, जब स्टार्टिंग में, तब भी कहा था कि समय को टाइम का वेस्टेज ना समझते हुए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी, एक प्रीशियस टाइम लेते हुए इस समय का सदुपयोग करना है, अच्छे से यूटिलाइज आप लोगों को करना है कि आपको ये लेकर चलना है कि इतना समय मुझे और मिल गया है, इतना टाइम मुझे और मिल गया अपनी तैयारी को और अच्छे लेवल पर ले जाने के लिए और अच्छे से करने के लिए। तो इस समय को टेंशन लेकर परेशान होकर ना घबराने की जरूरत है, ना ही परेशान होने की जरूरत है। आप लोग अपना ध्यान, अपना बचाव खुद कर सकते हैं। मास्क पहनिए, सैनिटाइज कीजिए बार बार, हैंड वॉश कीजिए बार बार आप लोग, ठीक है। जितना हो सके गर्म पानी पीने की कोशिश कीजिए, खाना गर्म खाइए। ये चीजें बताने की जरूरत भी नहीं, ये चीजें आप हर न्यूज चैनल से, हर एडवर्टाइजमेंट बोर्ड पर आप इन बातों को देख भी रहे हैं। बस बात यह है कि हम उन्हें अपने जीवन में ढालते कैसे हैं। और स्टूडेंट मेनली आप लोग ध्यान रखें कि इस समय पर अपने आप को या अपने मन को डिमोटिवेट करके अपने आप को आप लोग परेशान अगर कर रहे हैं तो उससे हमारा खुद का ही नुकसान होने वाला है। इस समय पर जितना ज्यादा हो सके हम खुद को तो मोटिवेट करें ही, खुद को तो ऊर्जित करें ही, जितना हो सकता है हम सामने वाले को भी मोटिवेट करने की कोशिश करें। आपने अक्सर देखा भी होगा कि अगर हम किसी का हंसता हुआ चेहरा देखते हैं तो हमें भी पता है कि हम भी जानते हैं कि सामने वाले का अगर कहीं मूड डिस्टर्ब भी है, वो परेशान भी है, तो कहीं ना कहीं उसका भी मूड एक पॉजिटिव वे में आ जाता है, कहीं ना कहीं वो भी एक खुशनुमा मिजाज में आ जाता है। ऐसे आपने देखा भी होगा कि जो खिला हुआ फूल होता है उसी को हमेशा हर कोई प्रिफर करता है एज कंपेयर टू मुरझाए हुए फूल के। तो ये ऐसा समय है स्टूडेंट आप लोगों का कि जिस समय पर ना सिर्फ हमें अपने आप को, हमें दूसरे के लिए भी काम करना है, दूसरे को भी पॉजिटिविटी देने का काम करना है, दूसरे को भी मोटिवेट करने का काम करना है। और दूसरे को हम उसी स्थिति में मोटिवेट कर सकते हैं जब हम खुद मोटिवेटेड हैं, जब हम खुद पॉजिटिविटी के साथ हैं। कोई जरूरत नहीं है घबराने की। अगर आप घर पर बैठे हुए अपने घर के अंदर हैं, पूरे प्रिकॉशन ले रहे हैं, कुछ नहीं होगा, किसी को कुछ नहीं होता है। बस आप अपनी तैयारी को, इतने सारे एग्जाम जैसे अभी करंटली आपका ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल से आपका D F S, D F C C I L का भी आपका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गया है, तो आप उस फॉर्म को भी भरें, तैयारी में जुट जाएं, अच्छे से अपने लग जाएं। आज ना सही कल अगर हम अपने कोर ब्रांच इलेक्ट्रॉनिक्स पर भी आते हैं तो इसरो का एग्जाम पेंडिंग है आपका, एनपीसीआईएल का पेंडिंग है आपका, ठीक है, यूपीआरवीएनएल का आपका पेपर आना, आरवीएनएल का आपका, राजस्थान का पेपर पेंडिंग है आपका। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं ईसीआईएल का आपका, ठीक है, डीएसएसबी का आपका, ये आपका डीएफसीसीआईएल आपका आ गया है। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज इलेक्ट्रॉनिक्स के हमारे स्टूडेंट के पास भी है। और ये ऐसे नहीं है स्टूडेंट आपके कि सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, यहां तक कि नॉन टेक की वैकेंसीज भी इसमें इंक्लूडेड हैं कई डिपार्टमेंट्स में। तो आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहें, इस समय को परेशान होकर टेंशन लेकर वेस्टेज नहीं करना है। कोई जरूरत नहीं है आपको परेशान होने की, टेंशन लेने की। खुद के प्रिकॉशंस को रखें, किसी को कुछ नहीं होगा, खुद भी मोटिवेट हो और दूसरे को भी जितना ज्यादा हो सकता है स्टूडेंट आप लोग मोटिवेट करें।
और इस समय को ज्यादा से ज्यादा अपनी स्टडी में, अपने अच्छे कामों में, जो आपका और इस टाइम पर एक स्टूडेंट का सबसे अच्छा काम यही होता है कि वो अपनी तैयारी को बहुत अच्छे लेवल पर लेकर चले। इस समय को ऐसा नहीं लेकर चलना है कि पेपर पोस्टपोन हो गया, ये समय ऐसा लेकर चलना है कि भगवान ने ये समय जानबूझकर हमारी जो तैयारी में कमी रह गई थी उस तैयारी की कमी को पूरी करने के लिए समय हमें जानबूझकर दिया है। तो इसलिए इस समय को पॉजिटिविटी के साथ यूटिलाइज करें, खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश करें हमेशा। और स्टूडेंट जितना आप खुद मोटिवेटेड, खुद पॉजिटिव रहेंगे, आपके उतने ही रेज, उतने ही वाइब्स आपके पॉजिटिविटी के आएंगी। और सामने भी जो आपके साथ, चाहे वो फैमिली मेंबर हो, आपके फ्रेंड्स हो, वो भी उतना ही पॉजिटिव फील आपके साथ खुद भी करेंगे। और अपने आप आपका चाहे माइंड हो वो खुद डाइवर्ट होने लगेगा, खुद एक पॉजिटिविटी की तरफ जाने लगेगा और खुद आपकी तैयारी को एक बहुत अच्छे लेवल पर ले जाने की कोशिश करेगा। तो ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, अपना बचाव करके चलें खुद का, और खुश रहें और दूसरों को भी खुश रखने की भी ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें। तो आज के लिए थैंक यू स्टूडेंट्स।